Hello friends, welcome to the Study Bharat. Study Bharat में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे UGC net paper 1 में रेशियो एंड proportion. तो फ्रेंड्स, ये रीजनिंग का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसका आज हम पार्ट 1 डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो आपको Ratio एंड proportion बताई जाएंगी ये आपको डाटा इंटरप्रिटेशन में भी काम आएंगी। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन दबाइए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो फ्रेंड्स, बहुत जल्दी हम RRB NTPC जो रिक्रूटमेंट निकली है अभी 2019 के लिए, उसका जल्दी कोर्स लेके आने वाले हैं। वो बिल्कुल फ्री में कोर्स रहेगा वीडियो में। अगर आपको study material चाहिए तो आपको study material भी मिल सकता है railway एग्जाम के लिए। तो फ्रेंड्स, इसका कोर्स जल्दी स्टार्ट होगा, तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ।
तो फ्रेंड्स, आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके ऊपर आपको डेली का वीडियो लिंक मिलेगा, तो आपको वीडियो ढूंढना नहीं पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, आप डेली बस टेलीग्राम पे ऊपर जो वीडियो लिंक है उसको फॉलो कीजिए। अगर आपको पेपर 1 का study material चाहिए, इसकी कॉस्ट है 1200 रुपये। तो ये आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में मिलेगा। तो ये आपको कंप्लीट और अपडेटेड सिलेबस मिलेगा। इसके बाद आपको कोई भी बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। UGC net paper 1 का study material जो है वो PDF में भी अवेलेबल है, जिसकी कॉस्ट है 495 रुपीज़। ये फुल कोर्स है। अगर आपको विदाउट मैथ और रीजनिंग चाहिए, इसकी कॉस्ट है 350 रुपीज़। ये भी हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। तो अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं, इसकी कॉस्ट है 200 रुपये। तो फ्रेंड्स, इसमें आपको डेली लिंक तो देंगे, साथ में PDF देंगे। अगर आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे हमारा तो वो बिल्कुल फ्री है, उसमें आपको अकेला वीडियो लिंक मिलेगा। अगर आप टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं तो इसकी ज्वाइनिंग फ़ीस है 200। तो इसमें आपको वीडियो लिंक भी मिलेगा, साथ में उसका PDF भी मिलेगा। आपको अपनी सारी जानकारी, अपना पूरा एड्रेस हमें इस नंबर के ऊपर सेंड करना है। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं, तो आप हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। बाकी की जानकारी आपको यहाँ पे दे दी जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो।
फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं रेशियो एंड proportion का पार्ट 1। इसमें पहले 2-3 वीडियोस में आपको बेसिक डिस्कस करूंगा, उसके बाद क्वेश्चंस पे आएंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जो देखेंगे बेसिक रेशियो। जैसे मैंने यहाँ बोला A ratio B is equal to है 0.5। देखिए 0.5 का मतलब होता है 5/10, तो ये कट जाएगा, हमारे पास आ जाएगा 1:2। तो इसको हम लिख सकते हैं 1:2। सेकंड, अगर ए रेशियो बी हमारे पास है 0.66, तो फ्रेंड्स इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं। हमेशा याद रखना, जब पॉइंट के बाद कोई चीज़ रिपीट होती है तो उसको लिखने का तरीका होता है, आपने उसी को फॉलो करना है। जो वैल्यू यहाँ पर रिपीट हो रही है, जैसे 6 रिपीट हो रही है, तो 6 डिवाइड बाय आप क्या करोगे, 6 डिवाइड बाय आप करोगे 9। ठीक है जी, ये कट के आ जाएगा 3 के 2 पे जाएगा, 3 पे जाएगा, तो यहाँ हमारे पास रेशियो आती है 2/3, इसको लिख सकते हैं 2:3। जैसे ऐसे सेम हमारे पास जैसे 0.33 है यहाँ पर, तो हम क्या लिखेंगे 3 डिवाइड बाय 9, तो ये कट के क्या आ जाएगा 1/3, 1/3 इसको लिख सकते हैं 1:3 हमारे पास। अब देखिए अगर आ जाए 4.55 तो 4 एज it is रहेगा, 5 ऊपर नीचे हमारे पास 9। ये लिखने का तरीका है। इसको आप करोगे 4 9 36 5, 41 डिवाइड बाय 9, तो 41 रेशो हमारे पास 9। ठीक है जी। अब ऐसे ही, अब जैसे क्लास में टोटल है जो स्टूडेंट्स 196 है, बॉयज़ और गर्ल्स की रेशियो दे रखी है 0.33। इसको लिखने का तरीका क्या है, 3 हमने जो रिपीट हो रहा है बार बार और नीचे लिखेंगे 9, तो रेशियो क्या बनी 1:3। इसको लिखते हैं 1:3। अब बॉयज़ और गर्ल्स की रेशियो है 1:3, ये बॉयज़ है और ये हमारे पास गर्ल्स है। अगर मैंने बॉयज़ की निकालनी है तो फ्रेंड्स क्या करूँगा, ये जो 1 है बॉयज़ का ये ऊपर रहेगा, नीचे दोनों का सम 1 + 3 मल्टीप्लाई टोटल कितने स्टूडेंट्स हैं 196। तो इसको सॉल्व करेंगे, 196 से 4 चौके 16 और 4 9 36, ये आ जाएगा हमारे पास 49। अब सपोज मैंने गर्ल्स पता करनी हो तो गर्ल्स के लिए देखिए, गर्ल्स के लिए ऊपर कितनी वैल्यू है 3, तो दोनों का सम एज it is नीचे आएगा 1 + 3 का मल्टीप्लाई टोटल, तो ये क्या आ जाएगा 3/4 मल्टीप्लाई 196, 4 से जाएगा ये 49 आ जाएगा, 3 9 27 2 3 2, ये हमारे पास 147 आ गया। क्या करा हमने, जब गर्ल्स का पता करना है तो गर्ल्स ऊपर आएगा, जब बॉयज़ का पता करना है तो बॉयज़ ऊपर आएगा, नीचे हमेशा दोनों का सम आएगा। अब ऐसे ही जैसे मेरे पास क्वेश्चन है A ratio B ratio C ratio is equal to 1:2, 1/2, 1/3 and ratio 1/4। एक चीज़ हमेशा याद रखना फ्रेंड्स, कभी भी रेशो फ्रैक्शन में नहीं होती। जब भी फ्रैक्शन में हो हमने सबसे पहले उसको सिंपलर फॉर्म में लेके आना है। जैसे कि यहाँ पर रेशो है 1:1/2, 1/3, 1/4। हम क्या करेंगे, कभी भी मैथमेटिक्स में कभी भी कहीं भी आपको फ्रैक्शन नज़र आती है, सबसे पहले जो नीचे वाली वैल्यूज़ होती है उसका आपने एलसीएम लेना है। आप जब इसका एलसीएम लोगे तो इतने आ जाएगा 2 3 6 चौका 24 हमारे पास एलसीएम आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, देखिए हमारे सॉरी दो से कट जाएगा, एलसीएम आएगा 2 3 6 2 12, 12 एलसीएम आएगा। तो फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, जितनी भी वैल्यूज़ है इसको 1 12 से जो एलसीएम आएगा 2 3 2, हमारे पास 12 एलसीएम आया, तो 1/2 को भी 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 1/3 को भी 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 1/4 को भी 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे। ऐसा करने से हमारा जो रेशियो है वो फ्रैक्शन हट जाता है उसमें से। तो हमारे पास कितना आ गया 6:4:3, और यही उसने पूछा है A ratio B ratio C बताइए, तो हमारा आंसर आ गया।
ऐसे ही मैं सेम एक और क्वेश्चन लेता हूँ। उसने दे रखा है 1/2 ratio 1/3 ratio 1/4 ratio 1/5। Again हमें पता लगाना है A ratio B ratio C ratio D क्या है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसका एलसीएम लेंगे। जब एलसीएम लेंगे तो हमारे पास एलसीएम निकल के आता है 2 3 6 2 12 5 60, तो 60 हमारे पास आएगा। मैं क्या करूँगा, 1/2 को भी 60 से मल्टीप्लाई, 1/3 को भी 60 से मल्टीप्लाई, 1/4 को भी 60 से मल्टीप्लाई और 1/5 को भी 60 से मल्टीप्लाई। ऐसा करने से यहाँ 20 आ जाएगा और यहाँ पर सॉरी फ्रेंड्स 2 3 यहाँ पर 30 आएगा, यहाँ पर 20 आ जाएगा, यहाँ 15 आ जाएगा और यहाँ 12। तो हमारे पास जो निकल के आता है 30 रेशो 20, उसको यहाँ 15 और यहाँ 12। तो A ratio B ratio C ratio D ratio हमारे पास क्या आता है 30 ratio 20 ratio 15 ratio 12। ये हमारे पास यहाँ पर आंसर आएगा। अब जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन है, divide the number 455 in the ratio 4:3। वो कहता है कि हमारे पास जो टोटल नंबर है वो 455 है, तो इसको आपने 4:3 में डिवाइड करना है। कैसे करेंगे, मैं मान के चलता हूँ, मान लीजिए टोटल टॉफी है 455। अब पहले ये फर्स्ट नंबर ले लेता हूँ, ये सेकंड नंबर। जब मैंने फर्स्ट नंबर पता करना है, तो फर्स्ट वाली वैल्यू क्या है 4, 4 ऊपर जाएगा, डिवाइड क्या होगा दोनों का सम मल्टीप्लाई टोटल। तो ये हमारे पास आता है, ये निकल के ये 7 पे चल जाएगा, 7 6 42, 3 7 5 35, ठीक है जी। 65 को मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ जाएगा 2, तो 260 हमारे पास आंसर आ गया। अगर मैंने सेकंड नंबर पता करना है तो क्या करूंगा, सेकंड वाली वैल्यू लूंगा। सेकंड वाली वैल्यू क्या है रेशियो में 3, तो नीचे तो हमेशा दोनों का सम ही आएगा, अगर 3 है तो तीनों का सम आएगा। मल्टीप्लाई टोटल से करेंगे अगर दे रखा हो क्वेश्चन में, तो हमारे पास अगेन ये कटिंग हो जाएगी 65 पे और 3 5 15 1, तो 195 हमारे पास इसका आंसर आएगा। कैसे फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर मैंने निकाल के बताया आपको। अब देखिए अगर नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछता है अगर 62 rupees is divided in 3 person A B C, 3 person है ए बी सी डी, उसमें जो रेशियो में बांट रहा है वो 1/2, 1/3 और 1/5 की रेशियो में उनमें मान लीजिए पैसा बांट रहा है। वो कहता है बताइए जी टोटल नंबर जो सी ने रिसीव करा है वो कितना होएगा। ये हमें क्वेश्चन में उसने पूछा है। सबसे पहले रेशियो कभी भी फ्रैक्शन में नहीं होती, उसको पहले ख़त्म किया जाए। तो कैसे करते हैं हम रेशियो फ्रैक्शन में ख़त्म, एलसीएम लेकर। तो तीनों का सेम 2 3 6 5 जी हमारे पास 30 एलसीएम आ गया। तो मैं क्या करूँगा, सभी को 30 से 30 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ 15 आ जाएगा, यहाँ हमारे पास 10 आ गया और यहाँ पर 6 आ जाएगा। तो ये तो हो गया हमारे पास A ratio B ratio C। अब वो पूछ रहा है बताइए कि C के पास कितना नंबर रिसीव हुआ, तो C वाली वैल्यू कोई कौन सी हुई 6, तो C का हमने पता करना है, 6 ऊपर जाएगा, नीचे सभी का सम होएगा, मल्टीप्लाई टोटल कितने रुपीज़ है हमारे पास 62। ये नीचे जब इसको सम करेंगे तो जो ये आ गया 15 25 31 आ गया, मल्टीप्लाई 62, ये 2 से कट जाएगा और हमारे पास आंसर आएगा 12। ठीक है जी। अभी उसने C का पूछा है तो हमने C का निकाल दिया। अगर A का पूछता तो ऊपर A की वैल्यू आ जाती, बाकी सारा सम सेम होता। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर उसने पूछा if 30% of A is equal to 0.25% of B is equal to 1/5 of C। पहले देखिए परसेंट का मतलब होता है, सबसे पहले पता होना चाहिए कि परसेंट का मतलब होता है 1/100। तो यहाँ पर 30% मतलब 30/100 of A is equal to 25। देखिए ये पॉइंट का जो होएगा नीचे 100 अलग से होएगा, परसेंट का 100 अलग से होएगा, मल्टीप्लाई B, यहाँ 1/5 ऑफ C। ठीक है जी। अब इसमें क्या है, ये कटिंग करके हमारे पास 3 बाय ये आ गया, ये 25 को 4 पे चला जाएगा और यहाँ पर हमारे पास आएगा, यहाँ पर फ्रेंड्स यहाँ क्वेश्चन में यह परसेंट नहीं था तो मैं ये हमारे पास 1/100 नहीं है। ठीक है, ये थोड़ा रेक्टिफाई कर लीजिए। तो यहाँ था ये 25 से यहाँ 1/4 इंटू बी रह गया और यहाँ 1/5 सी रह गया। अब फ्रेंड्स ये सारी वैल्यू बराबर है और यहाँ पर हमने निकालना क्या है ए बी सी। तो ए ये अगर सभी वैल्यू बराबर है तो मैं ये मान के चलता हूँ कि सभी वैल्यू बराबर है के की। तो मैं ए की वैल्यू निकालूंगा, ए क्या हो जाएगा, जब 3/10 ए बराबर के के है तो ए की वैल्यू क्या आएगी 10k divide by 3। ऐसे ही बी की वैल्यू निकालूंगा 4k आएगी, ऐसे ही सी की वैल्यू निकालूंगा तो 5k आ जाएगी। तो ये हमारे पास निकल के आती है 10k divide by 3 ratio 4k ratio 5k। के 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 तीनों में कॉमन है, वो तो हमारे पास यहाँ कट जाएगा। अब यहाँ पर फ्रैक्शन में कभी भी हो नहीं सकती तो हम एलसीएम लेंगे, तो एलसीएम 3 आ गया, तो 10 ये रेशियो 4 3 12 और 3 5 15। तो ऐसा होता है कि जब भी हम ये यहाँ पर 3 है नीचे, ये इसको हम कंसिडर नहीं करते, तो हमारे सिर्फ रेशियो जो आती है 10 रेशियो 12 रेशियो 15। तो यही हमारे पास आंसर है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वो कह रहा है if A B बराबर है ए बाई बी, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ये 7/9 के है, और बी बाई सी ये हमारे पास 5/4 है। तो वो कहता है बताइए ए बी सी रेशो क्या होएगी। जब भी फ्रेंड्स ऐसे दे रखा हो ए बटा बी, हम रेशो में ऐसे लिख सकते हैं ए बटा बी बराबर हो गया 7/9 बी बाई सी। अब दोनों में जब भी ऐसा हो, देखिए यहाँ पर बी की वैल्यू 9 है और यहाँ पर जो बी बाई सी है यहाँ बी की वैल्यू 5 है, तो ऐसा तो नहीं हो सकता है कि एक जगह डिफरेंट वैल्यू दूसरी, तो हम इसको बराबर कर लेते हैं। इसको बराबर कैसे किया जाता है फ्रेंड्स, दोबारा से बता देता हूँ। जब भी हमने फॉर्म लिखनी है नीचे यहाँ पर बी होना चाहिए, ऊपर बी होना चाहिए, ठीक है जी। अब ये 9 है और ये 5 है, इसको मैं इक्वल टू करना चाहता हूँ। कैसे करूँगा, ये जो 5 है इसको इधर मल्टीप्लाई कर दूंगा और ये 9 है वो ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा। अगर मैं 5 को नीचे मल्टीप्लाई करता हूँ तो यहाँ पर 5 से ऊपर भी होएगा, अगर यहाँ पर 9 को ऊपर से कर रहा हूँ तो नीचे भी मेरे पास उसी से मल्टीप्लिकेशन होएगी। इससे मेरी ए बाई बी वैल्यू आ गई, ये 7 35 हो गया, ये 45, ऐसे ही 45 और नीचे 36। देखिए अब बी और बी दोनों बराबर हो गए। अब उसने पूछा क्या, ए बी सी की रेशो पूछ रहा है वो क्वेश्चन में, तो ए बी सी, ए कितना है 35, बी कितना है 45 और सी कितना है 36। तो यही हमारे पास हमारा आंसर आ गया। हम कैसे बराबर करते हैं, जो कॉमन होते हैं उनको बराबर करके। ऐसे सेम क्वेश्चन है, अगर ऐसे आ जाए क्वेश्चन में, ए बी रेशो दे रखी है 2:3, B C 4:5, C D ratio 6:7। जब भी 3 से ज़्यादा वेरिएबल्स हो, जैसे ए बी सी 3 वेरिएबल्स है, यहाँ पर ए बी सी डी 4 वेरिएबल है। जब से 3 से ज़्यादा वेरिएबल हो, A B B C C D, चाहे डी ई, चाहे 5 हो चाहे 6 हो, उसको करने का सबसे आसान जो मेथड है वो ये है। जितने वेरिएबल आपको दे रखे हैं वो एज it is आप ऊपर लिख लीजिए। ए बी रेशो जैसे यहाँ पर 2:3 है, ये जो स्पेस बचती है इसके साथ में जो वाला वेरिएबल है वो एज it is आपने यहाँ पर लिख देना। तो यहाँ पर 3 था, मैंने दोनों स्पेस पे 3 लिख दिया। जैसे बी सी दे रखा है 4:5, तो बी के नीचे 4 और सी के नीचे 5। ये जो स्पेस खाली है इसके साथ कौन सा है 5, तो मैंने 5 लिख देना। ये जो स्पेस खाली है इसके साथ में कौन सा है 4, तो यहाँ पर 4 लिख दूंगा। ऐसे ही सी रेशियो डी वो दे रखा है 6 7, तो यहाँ पर स्पेस खाली है लेकिन साथ में कौन है 6, तो दोनों जगह 6 आ जाएगा। इसको हम ऐसे लिख लेंगे, ये अलग में, ये अलग में, ये अलग में, अलग में मल्टीप्लाई होएगा। ये 2:2 4 6 मल्टीप्लाई, 3 को 4 और 6 मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ होएगा 3 5 और 6, यहाँ 3 5 और 7। जो सभी में कॉमन है वो आप यहाँ पर उसकी कटिंग कर सकते हो। देखिए यहाँ पर अगर आपको कुछ कॉमन है तो मुझे 3 नज़र आ रहा है, 3 इसमें भी है, 3 इसमें भी है, 3 इसमें है और 3 दूनी 6, 3 इसमें भी था और मुझे यहाँ पर कोई कॉमन नहीं नज़र आ रहा है। 2 चौके 8 दूनी 16 यहाँ हो गया, 4 छिका 24, 5 6 30, 30 हो गया और यहाँ पर 35। हमारे पास जो निकल के आई है ratio A ratio B ratio C ratio D ratio 16 24 30 35। ठीक है फ्रेंड्स, और आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, राइट आइकन का बटन जो राइट साइड में वो दबाना मत भूलिए, अपने फ्रेंड सर्कल के साथ सभी के साथ शेयर कीजिए। और ये बेसिक वीडियो है, एक दो वीडियोस आएंगी बेसिक के ऊपर, उसके बाद आपको मैं सारे क्वेश्चंस करवाऊंगा। So thanks for watching our channel. Jai Hind.